आज है एट्थ अप्रैल, तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. सबसे पहले होगा रिवीजन क्वेश्चन, जो कि कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था। Chirag scheme is related to, Chirag scheme किससे रिलेटेड है? तो ये स्कीम रिलेटेड है छत्तीसगढ़ से। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में चिराग स्कीम लाया गया है। ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रिलेटेड है एग्रीकल्चरल ग्रोथ से और रूरल डेवलपमेंट से। छत्तीसगढ़ सरकार ने वर्ल्ड बैंक के साथ हंड्रेड बिलियन डॉलर का एक डील किया, जिसके अंतर्गत एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट करने के लिए ये स्कीम लाया गया है। तो याद रखिएगा चिराग स्कीम। चलिए देखते हैं आज का current affairs. Question number one, Forbes magazine has release a list of richest person 2021 is topped by. अभी हाल में फोर्ब्स मैगजीन ने एक पूरा लिस्ट निकाला है, किसका? रिचेस्ट पर्सन का। आपको बताना है कौन से सबसे रिच पर्सन है, तो वो है जेफ बेजोस। जी हाँ, Jeff Bezos founder of Amazon अभी हाल में लिस्ट में टॉप स्थान पे आए हैं। उसके अलावा अगर सेकेंड रैंक की बात की जाए तो एलोन मस्क जो है वो सेकेंड रैंक पे आए हैं। इंडिया की बात की जाए तो वर्ल्ड में टेंथ पोजीशन पे आए हैं मुकेश अंबानी। अगर हम पूरी दुनिया की बात करें कि सबसे ज़्यादा रिच पर्सन कहाँ है, तो रैंक वन पे है यूएसए, सेकंड पे चाइना और थर्ड पे इंडिया। जी हाँ, थर्ड पे इंडिया है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, हमारी सड़क एंड तामीर तरक्की mobile app is launch by which state और यूटी। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक ऐप आया है, मोबाइल ऐप, जिसका नाम है हमारी सड़क एंड तामीर तरक्की। ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है, जल्दी से गेस कर ले, इसका आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। जी हाँ, जम्मू एंड कश्मीर में ये ऐप लॉन्च किया गया है वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के द्वारा। इसका पर्पस है ई गवर्नेंस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना। वो कैसे? तो वहाँ के जो लोकल हैं वो रजिस्टर कर सकते हैं कंप्लेन इस ऐप के थ्रू, और ये भी जान सकते हैं कि उनके कंप्लेन पे क्या-क्या कार्रवाई हुई है। तो ये ऐप बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। Supace portal is related to, अभी हाल में एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है सुपेस। आपको बताना है ये किससे रिलेटेड है? Education ministry, supreme court, home ministry, defence ministry. इसका आंसर है सुप्रीम कोर्ट। जी हाँ, सुपेस अगर हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म है supreme court portal for assistance in court efficiency. जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने ये एक पोर्टल लॉन्च किया है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च पोर्टल है। इसके अंतर्गत क्या होगा कि वहाँ के जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं या फिर एडवोकेट है, उनके वर्कलोड को कम करने के लिए ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है सुपेस।
क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। Which state is in news for a scheme Parivar Pehchan Patra scheme. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है जिसका नाम है परिवार पहचान पत्र। आपको बताना है कि ये किस स्टेट से बिलोंग करता है। तो ये स्कीम है, जी हाँ, हरियाणा गवर्नमेंट की। हरियाणा सरकार ने ये स्कीम लाया था जिसका नाम है परिवार पहचान पत्र। अभी हाल में हरियाणा के आईएएस ऑफिसर अशोक खेमका, जिनका नाम हर कोई जानता है क्योंकि वो जाने जाते हैं अपनी ऑनेस्टी के लिए, तो आईएएस ऑफिसर अशोक खेमका ने वहाँ पे एक लेटर लिखा और हरियाणा के मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस को ये लेटर गया और उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से इस स्कीम में करप्शन की जा रही है। तो थोड़ा जानते हैं इस स्कीम के बारे में। इस स्कीम का नाम है परिवार पहचान पत्र योजना, जो कि 2020 में वहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया है। हरियाणा की गवर्नमेंट ने इस स्कीम के अंतर्गत जिस तरह से आधार में एक आईडी कार्ड होता है और हर एक इंडिविजुअल का एक यूनिक आईडी होता है, वैसे ही हर परिवार का एक यूनिक आईडी होगा। और ये स्कीम लाया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा, मेरी, मेरा परिवार मेरी पहचान। इस स्कीम के अंतर्गत ये जानने की कोशिश की जाएगी कि वहाँ की जो फैमिली है उनकी इकोनॉमिक कंडीशन कैसे है और जो वीकर सेक्शन है उनको सपोर्ट किया जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ई नाइन पहल is related to, E nine पहल किससे रिलेटेड है? तो ई नाइन पहल जो है वो रिलेटेड है एजुकेशन से। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट एजुकेशन ने अभी हाल में एक मीट को होस्ट किया। उस मीट में कंट्रीज आए थे और वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फोर, यानी कि क्या है फोर, क्वालिटी एजुकेशन को प्रमोट करना, उसके लिए ये पूरा मीट हुआ था। वहाँ पे ये डिस्कस किया गया कि डिजिटल लर्निंग को किस तरह से बढ़ाया जाए। तो आपसे पूछा जाएगा ई नाइन पहल किससे रिलेटेड है, तो वो रिलेटेड है एजुकेशन से। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Ramayan secretariat and cultural centre is established at. Ramayan secretariat बनाया जा रहा है, आपको बताना है कहाँ। तो ये बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में। याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक पूरा सेक्रेटेरिएट है, पूरा सेंटर है, कल्चरल सेंटर बनाया जा रहा है। रामायण को सभी भाषाओं में दिखाया जाएगा और यही नहीं, टूरिस्ट बाहर से आए इसके लिए जापानीज, रशियन एक्टर और एक्ट्रेस के रूप में इसमें पूरी पेंटिंग दिखाई जाएगी वहाँ के एक्टर और एक्ट्रेस के, ताकि वहाँ के लोगों को भी रामायण पूरी तरह से समझ में आए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पहल है। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। Pong dam lake is situated at, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है ये लेक, इसलिए इस क्वेश्चन को डाला गया है। Pong dam lake is situated at, कहाँ है ये लेक?
गेस कर ले। जी हाँ, ये है हिमाचल प्रदेश में। देखिए, पोंग डैम लेक क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि वहाँ के बर्ड्स काफ़ी ज़्यादा संख्या में मर रहे हैं और ये जो बर्ड है ये क्यों मर रहे हैं? क्योंकि वहाँ पे आ गया है बर्ड फ्लू। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश में है ये पोंग डैम लेक और ये जाना जाता है महाराणा प्रताप लेक के नाम से भी, क्योंकि यहाँ पे महाराणा प्रताप का फोर्ट भी है। तो याद रखिएगा, Pong dam lake, Himachal Pradesh. Question number eight की तरफ चलते हैं। What is the India's expected target set up by IMF for financial year 2021 to 2022? India का क्या जीडीपी एक्सपेक्ट किया गया है आईएमएफ के द्वारा? आईएमएफ यानी international monetary fund for 2021 to 2022। तो वो टारगेट किया गया है 12.5%। आईएमएफ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनेंशियल स्टेबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ये देखता है कि किसी भी कंट्री में फॉरेन एक्सचेंज कितना है और अगर कोई फिनेंशियल क्राइसिस आती है तो वो हेल्प करता है। देखिए, आईएमएफ जाना जाता है स्टेबिलिटी के लिए और ये कब फाउंड हुआ ये जान लेते हैं। तो ये बना था 27 दिसंबर 1945 को। तो 27 दिसंबर 1945 को आईएमएफ बना था और इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? वो है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। ठीक है, इंडिया की बात की जाए तो इंडिया की गीता गोपीनाथ वहाँ के चीफ इकोनॉमिस्ट हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा आईएमएफ यूएन का बॉडी है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। Flipkart is going to set its largest fulfilment centre of Asia at. बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि फ्लिपकार्ट अपना सबसे बड़ा सेंटर शुरू करने वाला है कहाँ? पूरे एशिया का है वो सेंटर सबसे बड़ा, तो वो शुरू करने वाला है गुरुग्राम में। जी हाँ, हरियाणा के गुरुग्राम में फ्लिपकार्ट अपना सेटअप करने वाला है। अगर हम लोग फ्लिपकार्ट की बात करें तो फ्लिपकार्ट कब बना था? ये बना था 2007 में। और इसके फाउंडर कौन है? तो वो है सचिन बंसल एंड बीनी बंसल। इसके सीईओ अभी कौन है? तो वो है कल्याण कृष्णा मूर्ति। तो याद रखिएगा फ्लिपकार्ट क्या कर रहा है? अपना सेंटर स्टार्ट कर रहा है गुरुग्राम में। क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं। Padma Shri awardee doctor Fatima Zakaria has died recently. She was, क्योंकि ये पद्मश्री अवार्डी थी तो इनका नाम इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अभी हाल में इनका डेथ हुआ है, इनका नाम है डॉक्टर फतीमा जकीरिया। और ये किस रीजन से बिलोंग करती है, ये कौन थी? तो ये थी जर्नलिस्ट। जी हाँ, ये थी बहुत बड़ी जर्नलिस्ट। इनको दिया गया था पद्मश्री अवार्ड 2006 में। क्यों दिया गया था इनको ये अवार्ड? तो ये अवार्ड इसलिए दिया गया था क्योंकि उन्होंने स्कूल एजुकेशन पे बहुत सारे आर्टिकल लिखे थे और एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने की बात रखी थी।
चलिए देखते हैं आज का सवाल। BRICS financial ministerial meet 2021 is hosted by. अभी हाल में ब्रिक्स फाइनेंशियल मिनिस्ट्री मीट हुई है, आपको बताना है कि इसे कौन सी कंट्री ने होस्ट किया है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और Video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है। Thank you.